हेलो स्टूडेंट्स, मैं Nirbhay Sharma और आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं मैक्सिमम स्टूडेंट्स की सबसे बड़ी प्रॉब्लम की, जिसका नाम है Maths. एक सर्वे किया जाए और सबसे ये पूछा जाए कि बताइए सबसे मुश्किल सब्जेक्ट कौन सा है, तो I think maximum students का रिप्लाई होगा Maths. और इसका डर इतना ज्यादा है ना, मतलब कोविड नाइनटीन का डर तो इसके सामने कुछ भी नहीं है, और ये डर अभी आया है। मतलब हमारे स्टूडेंट जो Maths का डर है वो पिछले कई सालों से अपने सर पे लेके घूम रहे हैं, और इस, सिर्फ इस डर की वजह से बच्चे जो हैं वो Maths से बहुत भागने लग गए हैं। Maths से मतलब वो उनका इंटरेस्ट ही नहीं बन पाता, और सिर्फ पढ़ते भी उसको सिर्फ उस टाइम पर हैं जब या तो कोई टेस्ट होता है और या तो फिर स्कूल में पेपर। तो आज इस सेशन में हम सबसे पहले तो ये जानेंगे कि कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स बच्चे फेस करते हैं और इन प्रॉब्लम का एग्जैक्टली सॉल्यूशन क्या है। तो स्टार्ट होते ही जर्नी हमारी कहां से, किसी भी सब्जेक्ट की आप बात करते हो तो सबसे पहला स्टेप आपके पास आता है अंडरस्टैंडिंग। देखिए, अंडरस्टैंडिंग करने के लिए, किसी कंसेप्ट को समझने के लिए बच्चे के पास दो ऑप्शन होते हैं। पहला ऑप्शन बच्चे के पास क्या है, स्कूल। दूसरा है हर बच्चा कहीं ना कहीं या तो होम ट्यूशन या फिर कोचिंग सेंटर ज्वाइन कर रखा होता है उसने। तो स्कूल के अंदर तो टीचर को चूज करने की पावर उसके हाथ में नहीं है। भाई जो टीचर है Maths का, हो सकता है काफी बार बच्चे और टीचर में कम्युनिकेशन गैप आ जाता है। तो स्कूल ने जो टीचर प्रोवाइड किया हुआ है तो स्कूल में तो वही टीचर पढ़ाने वाला है, तो हो सकता है बच्चे को उसका समझ में आता हो या नहीं आता हो। लेकिन दूसरा ऑप्शन जो है वो बच्चे ने खुद चूज किया है। किसी भी होम ट्यूटर को लगाने से पहले या फिर किसी भी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करने से पहले सारे बच्चे ट्रायल क्लास लेते हैं और उस इंस्टीट्यूट या उस होम ट्यूटर को वो कंटिन्यू तभी करते हैं जब उसको उसका पढ़ाने का तरीका समझ में आता है, जो वो पढ़ा रहा होता है वो पढ़ाया हुआ कंसेप्ट समझ में आ रहा है। तो, तो that means understanding में तो मेरे हिसाब से प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। और यदि प्रॉब्लम है सो you have option, भाई टीचर चेंज करो, होम ट्यूटर चेंज करो, इंस्टीट्यूट चेंज करो। तो पहला स्टेप तो मेरे हिसाब से जिसके अंदर प्रॉब्लम नहीं होती है वो है अंडरस्टैंडिंग। दूसरी चीज क्या होती है, काफी बार होता क्या है, जैसे सपोज मैं एग्जांपल लेता हूं, क्लास टेंथ के अंदर चैप्टर है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और इंस्टीट्यूट के अंदर या आपके घर पे जो होम ट्यूटर आता है उसने तीन तारीख को पढ़ाना शुरू करा, तीन जून को, तीन जून, चार जून, पांच जून, छह जून और सात जून तक, ये चार पांच दिन वो चैप्टर पढ़ाया उसने। अब इससे रिलेटेड हम यदि अपनी मेमोरी की बात करें तो होता क्या है, जैसे तीन जून को उसने पढ़ाना शुरू करा और तीन जून को ही आप शाम को सपोज चार से पांच आपका बैच था और शाम को सात बजे आप उस चैप्टर को घर पे आके पढ़ लेते हो, तो मेरे हिसाब से लगभग 95 टू 100% कंटेंट आपको याद होगा। लेकिन यदि उसी चीज को आप जो तीन तारीख को पढ़ाया है आप घर पे सेल्फ स्टडी करना शुरू करते हो चार तारीख से, तो होगा क्या, लगभग आप 10 टू 15% कंटेंट भूल चुके होगे जो तीन तारीख को पढ़ाया गया था। अब जब तीन तारीख को पढ़ रहे हो तो तीन तारीख का कंटेंट भी जुड़ चुका है। अब कुछ बच्चे चार तारीख को पढ़ना शुरू करते हैं उसी सेम कंटेंट को, मतलब इसको हम बोलते हैं प्रोक्रेस्टिनेशन। प्रोक्रेस्टिनेशन मींस मतलब अपने काम को ढील दे देना, मतलब आज की जगह कल कर लेंगे, कल की जगह परसों कर लेंगे, इस टाइप से। इसी तरीके से यदि हम इस कंटेंट को कोई बच, आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे कि उस कंटेंट को पढ़ना शुरू करते होंगे सात तारीख को, जिस दिन वो चैप्टर खत्म हुआ था, उस दिन तक उस बच्चे को लगभग टेन टू ट्वेंटी परसेंट ही याद रहता है। अब एक चीज मुझे बताइए, जब उसे ट्वेंटी परसेंट ही याद है तो मतलब एट्टी परसेंट प्रॉब्लम आने वाली है। तो पहली नजर में जो ये पूरी जर्नी जो है ना, ये डर की जो जर्नी है, वो स्टार्ट होती है प्रोक्रेस्टिनेशन से। इसको खत्म कैसे किया जाए? भाई तीन तारीख को जो पढ़ाया गया है उसको आप तीन तारीख को ही पढ़ लो तो आपका काम सॉल्व हो गया। भाई जितना आज पढ़ाया गया होगा उतना ही आज पढ़ लो। और इसकी शुरुआत आप आज से कर सकते हो। आपके ट्यूशन के अंदर, आपके स्कूल के अंदर जो आज पढ़ाया जा रहा है, आज से ये ठान लो कि जो आज पढ़ाया जाएगा वो आज ही हम पढ़ लेंगे। तो मतलब प्रोक्रेस्टिनेशन आपने अवॉइड कर दिया। तो पहला स्टेप हमारे पास क्या था, अंडरस्टैंडिंग। दूसरा जो स्टेप होता है वो है प्रोक्रेस्टिनेशन, और इसको जितना ज्यादा खत्म कर सकते हो उतना ज्यादा खत्म करो। तीसरी चीज ये आती है, सपोज हम मान लेते हैं कि आप अब अच्छे बन चुके हो, आपको समझ में भी आ रहा है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। दूसरी चीज, आपने आज का काम आज भी पढ़ना शुरू कर दिया, लेकिन काफी बार क्या होता है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है वो है मिडिल टर्म स्प्लिटिंग। और वो बच्चे को सेवंथ क्लास में, एट्थ क्लास में, नाइन्थ क्लास में, अब आप टेंथ में हो, लगभग तीन साल से पढ़ाया जा रहा है और आप तीन साल से सीरियस नहीं थे, पर आप Maths आप सुधारना चाहते हो, तो आज की क्लास के बाद आपको सबसे पहले डायरी में लिखना है कि मुझे मिडिल टर्म स्प्लिटिंग सीखनी है। हो सकता है आपके ट्यूशन वाले ने ये समझ लिया हो कि आपको सेवंथ, एट्थ, नाइन्थ तीन साल आपको पढ़ाया गया है, आपको तीन साल में शायद दो साल तो पढ़ाया जाता है एट्थ नाइन्थ में, तो, तो आपने दो साल के अंदर तो बहुत अच्छी मिडिल टर्म स्प्लिटिंग सीख ली होगी, तो शायद वो इस साल ना पढ़ाए अच्छे से। तो सबसे पहले डायरी में लिख लो, उसका हेडिंग डालो, जो तीसरा पॉइंट है बेसिक मैथमेटिकल टूल्स। अब बेसिक मैथमेटिकल टूल्स में क्या, जैसे मिडिल टर्म स्प्लिटिंग हो गई, काफी सारे बच्चों को एलसीएम लेना नहीं आता होगा, एलसीएम लेने में प्रॉब्लम हो रही है, या फिर एल्जेब्रिक इक्वेशन का मल्टीपल नहीं आता, या यदि इलेवन ट्वेल्थ के अंदर बच्चे हैं तो ट्रिग्नोमेट्रिक उन्होंने टेंथ में ढंग से नहीं पढ़ा। तो मतलब पहला स्टेप अंडरस्टैंडिंग, दूसरा प्रोक्रेस्टिनेशन को जितना खत्म कर सकते हो खत्म करो, तीसरा step is basic mathematical tools. मतलब हर चैप्टर के आपके पास कुछ लिमिटेड फॉर्मूले होंगे और उसका बैकग्राउंड भी आप जाओगे, मतलब वो बेसिक कौन सी क्लास में था। देखो, यदि आपको डर खत्म करना है ना, तो डर खत्म करने का सिर्फ एकमात्र तरीका है उसे फेस करना। तो आपको सिर्फ क्या करना है, Maths को फेस करना स्टार्ट करना है। तो अंडरस्टैंडिंग समझ में आ गई है, टीचर अच्छा है हमारा, प्रोक्रेस्टिनेशन खत्म कर दिया हमने, पढ़ना शुरू कर दिया है। बेसिक मैथमेटिकल टूल्स, जिस भी क्लास में वो सब्जेक्ट पढ़ा गया था, हो सकता है यदि आप अभी टेंथ क्लास में हो और वो टॉपिक आपने पढ़ा हो एट्थ क्लास में, तो एट्थ क्लास की दोबारा बुक उठा लो, घर में पढ़ लो, अपने टीचर से पूछ लो। भाई हमारा तरीका, हमारे इंस्टीट्यूट का तरीका यही है पढ़ाने का। यदि आप हमारे इंस्टीट्यूट भी ज्वाइन करना चाहते हो तो आप नीचे नंबर पर क्लिक कर सकते हो। अब चीज हमारे पास क्या है, ये चीजें तीनों चीजें हमारी हो चुकी है कंप्लीट। नेक्स्ट चीज हमारे पास क्या होता है भाई, हर बच्चे की मेमोराइजिंग पावर अलग-अलग होती है। भाई आपने समझ लिया था कंसेप्ट, आपने रिवाइज भी कर लिया, प्रैक्टिस भी कर ली, लेकिन चीज ये आप उसे दोबारा प्रैक्टिस कब करते हो? भाई मेरी अपनी मैं आपको बात करूं तो जैसे मैंने आज कोई चीज पढ़ी है तो एक हफ्ते के बाद मैं उसको भूल जाऊंगा। तो मैं क्या करूंगा, आज की जो चीज पढ़ी है मैं उसे दोबारा पढ़ूंगा एक हफ्ते के बाद, उसके एक हफ्ते के बाद दोबारा रिवाइज करूंगा। चौथा स्टेप आपके पास आता है रिवीजन। तो रिवीजन आपका टाइम टू टाइम होना चाहिए, जिससे कि आप उस कंसेप्ट को बहुत लंबे टाइम तक याद रख पाए। तो ये चार स्टेप जो आपके पास है ना, इससे आपका कंसेप्ट जो है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो चुका होगा, Maths का जो डर है वो खत्म हो चुका होगा। नेक्स्ट ही आती है अब नेक्स्ट लेवल पे बढ़ने की। इस चीज को समझेंगे हमारे सबसे बढ़िया जो गेमर होंगे आप में से, वो सबसे अच्छे समझ सकते हैं। भाई एक चीज बताओ, जो पहला लेवल आप क्रॉस कर चुके हो तो दूसरे स्टेप में लेवल अलग आता है। जिसने पहला स्टेप, पहला लेवल खत्म कर लिया है आपकी गेम का, तो क्या जरूरी है वो दूसरा लेवल भी क्लियर कर सकता है? नहीं, पहली बार में तो बहुत कम चांसेस हैं। जब वो एक दो बार प्रैक्टिस करेगा ना तो सेकंड लेवल क्लियर होता है, फिर तीसरे लेवल पर वही करना पड़ेगा, फिर चौथे लेवल पर वही करना पड़ेगा। तो रिवीजन करने के बाद आपको ये चीज जरूर याद रखनी है, अपने मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस के लेवल बढ़ाते रहो। पहले आप तैयारी करो बेसिक की, फिर मीडियम लेवल पर आओ, फिर उसके बाद सबसे ऊपर हायर लेवल पर। कॉन्फिडेंस आपका एक लेवल वाइज बढ़ना चाहिए सीढ़ियों के तरीके से। तो आपका क्या है, जो लेवल बढ़ाओगे, और लेवल बढ़ाना बहुत जरूरी है, क्योंकि काफी बार क्या होता है ना, बच्चा सिर्फ प्रैक्टिस करके आता है बेसिक मैथमेटिक्स की, और पेपर में क्वेश्चन आ गया बहुत अच्छे लेवल का, फिर बच्चे का डिमोटिवेट हो जाता है बच्चा, वो कहता है यार इस बार फिर पेपर में अच्छा नहीं गया मेरा। रीजन क्या है, अपनी हर बार पेपर देने के बाद अपनी गलतियों को लिखो, मिस्टेक्स को लिखो कि हाँ भाई हमारी गलती कहाँ हो रही है। तो बेसिक ओवरऑल मैं इस चीज के बारे में बताता हूं आपको। सबसे पहली चीज थी अंडरस्टैंडिंग, दूसरा हमने क्या पढ़ा था, अवॉइड प्रोक्रेस्टिनेशन। तीसरा हमने क्या पढ़ा था, जब आप चीज पढ़ चुके हो, समझ चुके हो, तो बेसिक मैथमेटिकल टूल्स की लिस्ट बनाना बहुत जरूरी है। यह भी देखना जरूरी है कि हमारा यदि वीक है तो क्यों वीक है। फिर जब आपको सब कंसेप्ट समझ में आ गए तो फिर नेक्स्ट रिवीजन, जितनी बार रिवाइज करोगे, देखो भाई Maths के लिए कोई भी ऐसी कोई घुट्टी नहीं आती जो कोई आपको पिला देगा और आपकी Maths अच्छी हो जाएगी, ऐसा कुछ है ही नहीं हमारे पास। प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। तो रिवीजन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। और रिवीजन के बाद मैंने लास्ट स्टेप क्या बताया था, रिवीजन आपने अब कर लिया है, रिवीजन करने के बाद लेवल बढ़ाते रहना है हमेशा आपको।
फिर जब आपका लेवल बढ़ चुका है, प्रैक्टिस कर चुके हो, टीचर आपका टेस्ट लेगा एक महीने के बाद। एक महीने के बाद आपके पूरे मार्क्स नहीं आएंगे, 40 आउट ऑफ 40 नहीं आएंगे, 30 आउट ऑफ 30 नहीं आएंगे। करना क्या है, कम क्यों रहे मार्क्स, मिस्टेक्स लिखो एक डायरी के अंदर, और वो मिस्टेक्स दोबारा नहीं होनी चाहिए। सेम मिस्टेक गधा भी दोबारा नहीं करता। अब यदि आप दोबारा कर रहे हो दैट मीन्स आप समझ जाओ कि आप कहां पर हो। तो ये रहा हमारा आज का सेशन जिसमें हमने जाना कि maths के डर को खत्म कैसे किया जाए। ये जो मैंने स्टेप्स बताए ना आपको, स्टार्टिंग, अंडरस्टैंडिंग, लास्ट तक क्या था, चेक द मिस्टेक्स, और उन मिस्टेक्स को दोबारा नहीं करना। प्रैक्टिस इतनी बार करो, और यदि आप ज्यादा मार्क्स लाना चाहते हो तो इन मिस्टेक्स, मिस्टेक्स के ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान देना है कि जो मिस्टेक्स आपकी लास्ट क्लास में हुई है वो इस क्लास में ना हो। तो धन्यवाद बच्चों आज की वीडियो देखने के लिए, और ये वीडियो अपने पेरेंट्स को जरूर दिखाइए, क्योंकि टीचर के साथ साथ पेरेंट का भी बहुत बड़ा योगदान रहता है बच्चे की स्टडी को अच्छा करने के लिए। Thank you student.